दोस्तों स्वागत है आपका एक बार फिर से। जी हाँ दोस्तों, आज हम बात करने वाले हैं अभिनेता अक्षय कुमार की फिल्म Kesari के पूरे 12 दिन के Box office collection के बारे में और साथ ही साथ आपको बताएंगे कि फिल्म ने 11वें दिन का Box office collection करके एक और रिकॉर्ड अपने नाम कर लिया है। तो चलिए दोस्तों वीडियो स्टार्ट करते हैं और आपको बताते हैं। तो दोस्तों आपको बताते चले कि बॉलीवुड के खिलाड़ी अक्षय कुमार के सितारे आजकल बुलंदियों पर हैं और इस टाइम वो जो भी फिल्म साइन कर रहे हैं वही फिल्म बॉक्स ऑफिस पर ब्लॉकबस्टर या हिट या सुपर हिट साबित हो रही है। इस टाइम अगर बात करें हम तो कई स्टार्स फ्लॉप चल रहे हैं, लेकिन अक्षय कुमार सुपर हिट चल रहे हैं। और इतना ही नहीं, पिछले साल तो सलमान खान की फिल्म रेस थ्री, आमिर खान की फिल्म ठग्स ऑफ हिंदुस्तान और शाहरुख खान की फिल्म जीरो बॉक्स ऑफिस पर फ्लॉप साबित हुई थी। लेकिन उम्मीद ये है कि आने वाले टाइम में आमिर खान की, सलमान खान की, शाहरुख खान की जो भी फिल्में आएंगी वो बॉक्स ऑफिस पर हिट या सुपर हिट या फिर ब्लॉकबस्टर बड़ी आसानी से हो जाएंगी। तो अगर बात करें वहीं अक्षय कुमार की, तो अक्षय कुमार ने 2018 में भी एक के बाद एक हिट, हिट फिल्में दी, जैसे कि फिल्म पैडमैन की अगर बात करें तो पैडमैन भी बॉक्स ऑफिस पर सफल हुई थी, गोल्ड भी सफल हुई थी। उसके बाद रजनीकांत सर के साथ आई इनकी फिल्म 2.0, ये भी सफल हुई थी। और अगर बात करें साल 2019 की शुरुआत में ही इन्होंने फिल्म Kesari दी, तो Kesari Box Office पर अभी तक तो सुपरहिट साबित हो चुकी है। मात्र 80 करोड़ रुपए बजट था इस फिल्म का और तकरीबन अभी तक जो 10 दिनों में इस फिल्म ने टोटल कलेक्शन कर लिया था वो था 116 करोड़ रुपए के आसपास। तो फिल्म तो हिट तो हो चुकी है, अभी उसके ऊपर सुपर हिट या ब्लॉकबस्टर तो ये फिल्म आसानी से हो जाएगी। तो अगर बात करें इस फिल्म के ग्यारहवें दिन के Box office collection के बारे में, तो ग्यारहवें दिन इस फिल्म ने तकरीबन 9 से 10 करोड़ रुपए की कमाई की है। जहां दोस्तों अभी तक फिल्म का जो टोटल कलेक्शन हो गया है वो हो गया है 126 करोड़ रुपए के आसपास। तो दोस्तों अभी साथ ही साथ मैं आपको ये भी बताता चलूं कि फिल्म ने 11वें दिन जो 9 से 10 करोड़ रुपए की कमाई की है और फिल्म का 11 दिनों में जो टोटल कलेक्शन हो गया है वो हो गया है 126 करोड़ रुपए के आसपास। तो फिल्म ने आ, Kesari ने ये रिकॉर्ड अपने नाम कर लिया है कि 126 करोड़ रुपए कमाने वाली सबसे तेज़ इस साल की सबसे पहली फिल्म है ये। और आ, उसके अलावा अगर बात करें आज 12वें दिन के Box office collection के बारे में, तो आज नॉन हॉलीडे है, आज मंडे है, फिल्म कम ही कमाएगी लेकिन कमाएगी ज़बरदस्त। अगर बात करें आज की कमाई की तो तकरीबन 3 से 4 करोड़ रुपए कमाएगी आज ये फिल्म और फिल्म का जो टोटल कलेक्शन हो जाएगा वो हो जाएगा पूरे 12 दिनों में 130 करोड़ रुपए के आसपास। तो दोस्तों उम्मीद करता हूं आपको ये वीडियो पसंद आया होगा और आप हमें कमेंट में ये ज़रूर बताइएगा कि अक्षय कुमार का जो किरदार है वो आपको कैसा लगा फिल्म Kesari में। Thank you.